हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वणकम और जय हिंद। कैसे हो दोस्तों? हम्म, एक बुरी खबर आ रही है उन लोगों के लिए जो जानते हैं फैशन इंडस्ट्री को, बॉलीवुड इंडस्ट्री को। तो खबर जुड़ी हुई है मशहूर फैशन डिज़ाइनर जो बहुत ही फेमस है, रोहित बल। जी हाँ, रोहित बल के साथ एक बुरी खबर आ रही है जुड़ी हुई। और अगर आपको यकीन हो तो मैंने ये बात बोली भी थी कि 20 नवंबर के बाद आपको <clears throat> कुछ ऐसी ऐसी बातें सुनाई देंगी, कुछ ऐसा होने वाला है जो बहुत शॉकिंग होगा। और मेरे आजू बाजू हो चुका है, मेरे आजू बाजू दो तीन लोगों को हो चुका है, कोई वेंटिलेटर पे है, कोई जा चुका है। और लोग मेरा मजाक उड़ा रहे थे कि सर क्या फालतू की बात कर रहे हो। अब जो पेशेंट आ रहे हैं वो इतने क्रिटिकल आ रहे हैं, इतने क्रिटिकल आ रहे हैं, मैं बता नहीं सकता हूँ। लेकिन इनके साथ क्या हुआ रोहित बल के साथ, ये जानना जरूरी है, क्योंकि जिन लोगों को शुगर है, जिन लोगों को हार्ट प्रॉब्लम्स हैं, उन लोगों के लिए ये आंखें खोल देने वाला वीडियो साबित होगा, इसलिए पूरा वीडियो देखिएगा, ठीक है। रोहित बल के साथ क्या हुआ है पहले बता दूं, और फिर आखिर ये क्यों होता है। रोहित बल एक फैशन डिज़ाइनर हैं, बहुत फेमस हैं, 61 इकसठ साल के हैं, शुगर है, आ, और अचानक इनको अभी कुछ चेस्ट में पेन हुआ, हॉस्पिटल ले गए, देखा तो ये हार्ट फेलियर में थे, हार्ट काम नहीं कर रहा था, हार्ट की मसल बहुत वीक हो चुकी थी, जिसको बोलते हैं कार्डियोमायोपैथी। हार्ट की मसल जब वीक होती हैं तो स्पेशली शुगर के पेशेंट में शुगर की वजह से भी वीक हो जाती हैं और अंदर ब्लॉकेज होती है, ज़्यादातर लोगों में ब्लॉकेज भी होती है, उसकी वजह से भी वीक हो जाती हैं। और वो पता चलता है हमारा जो इजेक्शन फ्रैक्शन नाम का इको में एक टेस्ट होता है, वहाँ से पता चल जाता है कि ये परसेंट कितने परसेंट काम कर रहा है हार्ट। नॉर्मली 55 से 60 परसेंट तक होता है। सीवियरली जो अगर ये बोले कि बहुत पुअर हो गया तो 30-25 परसेंट से नीचे इसको बोलते हैं बहुत पुअर हार्ट का फंक्शन हो चुका है। इसकी वजह से लोग हार्ट फेलियर में चले जाते हैं, पानी भर जाता है लंग्स में, और कई बार बहुत ज़्यादा अगर सांस लेने में दिक्कत हो जाए, बहुत ज़्यादा पानी भर जाए, ऑक्सीजन डिप कर जाए, तो पेशेंट को वेंटिलेटर पे भी डालना पड़ सकता है। और ऐसा ही हुआ रोहित बल के साथ। रोहित बल वेंटिलेटर पे हैं, मेदांता हॉस्पिटल में गुड़गांव के डॉक्टर प्रवीण चंद्रा जो मेरे सीनियर भी हैं वो उनको देख रहे हैं, cardiologist. और साथ में एक्यूट किडनी इंजरी भी हुई है, शुगर काफ़ी बढ़ी हुई है, अनकंट्रोल शुगर थी। और सबसे बात ये भी बात पता चली है, हालांकि मैं इसका वो नहीं करता हूँ पुष्टि, लेकिन पता चला है कि अल्कोहल अब्यूज़ के भी पेशेंट थे, अल्कोहलिक भी थे। तो ये जो कॉम्बिनेशन है ना, देखो सफलता पा लेना एक अलग चीज़ है, लेकिन अपनी हेल्थ को सफल बनाना, इस सफलता के साथ उसको मेंटेन करना, ये बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि जिस सेटअप में ये लोग काम करते हैं वहाँ पे पार्टियाँ, ये वो, वेस्टर्न कल्चर, दारू, सुट्टे, ये सब जुड़ जाते हैं। और कितने कम लोग होते हैं जो इनसे दूर रह पाते हैं। जैसे कि मैं अक्षय कुमार का अगर नाम लूँ कि वो बंदा कहता जी मुझे तो रात को घर आके सोना है और सुबह जल्दी उठना है, तो ऐसे कितने कम लोग हैं, ठीक है। ज़्यादातर लोग इन्वॉल्व होते हैं इनके अंदर, लेकिन कुछ लोग समझ जाते हैं एज के साथ, दूर हो जाते हैं धीरे धीरे, लेकिन कुछ लोग नहीं हो पाते। लेकिन शुगर के पेशेंट में, अच्छा एक और बात बता दूं, रोहित बल के साथ क्या हुआ था। रोहित बल को 2010 में हार्ट अटैक हुआ था, मैसिव हार्ट अटैक हुआ था, उसके बाद एंजियोप्लास्टी की गई थी। 2010 से लेकर आज 13 साल हो गए। अगर तो आप <clears throat> सपोज किसी को एंजियोप्लास्टी होती है, अगर वो अपने लाइफस्टाइल को ठीक रखता है तो एंजियोप्लास्टी काफ़ी 15-20 साल तक आराम से निकल जाते हैं, इवन लाइफ लॉन्ग भी निकल जाते हैं कई लोगों की। लेकिन जो लोग अपने लाइफस्टाइल को ठीक नहीं रखते हैं, जैसे कि इनके साथ लगता है कि शायद इनका लाइफस्टाइल ठीक नहीं था, अल्कोहलिक थे, शुगर का पेशेंट ऊपर से अल्कोहल लेता हो डेली, सोने पे सुहागा है बीमारियों के लिए, है ना, या आग में घी है, अगर मैं ये बोलूँ तो सोने पे सुहागा तो बीमारियों के डॉक्टर के लिए सोने के पे सुहागा हो सकता है, लेकिन मरीज के लिए आग में घी है उसकी बीमारियों में। तो शुगर का अनकंट्रोल रहना कई बार मसल को धीरे धीरे वीक कर देता है और अचानक पता चलता है एक दिन कि इसको, इसकी मसल्स इतनी वीक हो, हो गई हैं कि अब दवाइयों के अलावा और कोई चारा नहीं है। क्योंकि जब मसल बहुत वीक हो जाती हैं तो सिर्फ दवाइयाँ ही हैं और कई बार सडन कार्डियक डेथ भी हो जाती है इन पेशेंट्स में, पता भी नहीं चलता है, क्योंकि मसल इतनी वीक हो जाती हैं। कई बार एरिथमिया होते हैं, वेंट्रिकुलर एरिथमिया यानी पल्स का पेस मेकर काम करना बंद कर देता है, तो इसीलिए कई बार आईसीडी लगाती, लगा, लगानी पड़ती है इनको, पहले से ही एक डिवाइस लगानी पड़ती है कि भाई अचानक कुछ हो तो हार्ट खुद ही डिफिब्रिलेटर का काम करे, खुद ही शॉक वहाँ पे लगे और पेशेंट ठीक हो जाए। लेकिन ये सब चीज़ें टेम्परेरी हैं, आप पेशेंट को कुछ दिन तक एक्सटेंड कर सकते हैं, कुछ महीने कुछ साल तक, लेकिन ज़िंदगी बहुत कम रह जाती है एक बार मसल अगर वीक हो जाए तो। हालांकि मेरे पास पेशेंट हैं जिनकी मसल बीस परसेंट काम कर रही हैं और आज उनको देखते हुए मुझे दस साल हो गए, तो ऐसे पेशेंट भी हैं। सब आपकी लाइफस्टाइल पे, आपकी किस्मत पे, आप मेडिसिन को कितनी गंभीरता से लेते हो, अपनी लाइफ को कितनी कितनी डिसिप्लिन लाइफ जीते हो, इस पर ही डिपेंड करता है आपका आने वाला फ्यूचर, ठीक है। तो कुल मिला के शुगर वाले पेशेंट को बहुत डिसिप्लिन लाइफ चाहिए और खाली ये मत, अच्छा होता क्या है कि कई बार आपको लगता है कि सब कुछ तो ठीक है, लेकिन अचानक एक दिन पता चलता है कि आपकी हार्ट की मसल वीक हो गई। तो रूटीन अपने टेस्ट हर साल शुगर के पेशेंट को कराते रहना चाहिए, इसमें कोई कोताही नहीं होनी चाहिए। हर साल अपने रूटीन टेस्ट कराओ और दो साल में एक बार, तीन साल में एक बार इको भी ज़रूर करा के देखें शुगर के पेशेंट। अपना ईसीजी हर साल कराएं। <clears throat> रूटीन जो ब्लड टेस्ट हैं, H B A one C है, यूरिया किडनी फंक्शन टेस्ट है, लीवर फंक्शन टेस्ट है, लिपिड प्रोफाइल है। इसी के साथ एक लीवर पे भी काफ़ी असर आता है, किडनी पे तो असर आता ही आता है, ये तो लोगों को पता है, पर मुझे लगता है शुगर का असर हर ऑर्गन पे आता है। ये कहना कि सिर्फ किडनी ख़राब होती है, मैंने सिरोसिस के कितने पेशेंट देखे हैं जिनके लीवर ख़राब हो चुके हैं, अस्सी परसेंट लोगों का लीवर इन्वॉल्व हो जाता है शुगर अगर कंट्रोल नहीं रखोगे तो, किसी का कम किसी का ज़्यादा। तो liver, kidney, eyes, heart, clotting, हर जगह पे देखा जाए तो शुगर एक स्लो पॉइजन है, साइलेंट किलर है। तो इस चलिए मैं तो खाली एक प्रे कर सकता हूँ रोहित बल के लिए कि भगवान उनको ठीक करे जल्दी से, और जो भी उनकी ज़िंदगी आगे है वो अपना ढंग से निकाल पाएँ। अभी तो वेंटिलेटर पे हैं, अभी तो क्रिटिकल कंडीशन बताई जा रही है, पहले वेंटिलेटर हटेगा, उसकी सेटिंग कम होंगी, तब जाके पता चलेगा कि क्या वो सर्वाइव कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। पर हम प्रे तो कर सकते हैं उनके लिए, और प्रे हर किसी के लिए करना चाहिए जो भी बीमार हो, ठीक है, है ना। हमारे देखो हम और क्या कर सकते हैं किसी के लिए, हम सिर्फ प्रे कर सकते हैं, बाकी काम डॉक्टर कर रहे हैं। और चलिए, थैंक यू वेरी मच. वो तो एक रिच इंसान है जो अपना इलाज ऐसे बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल में करा सकता है जहाँ पे रोज़ का एक लाख रुपए का खर्चा मिनिमम है। क्या आप सोचिए कि अगर आपको शुगर है, हाई ब्लड शुगर है, आप परहेज नहीं करते हैं, तो क्या आपके पास इतना पैसा है कि आप ऐसे हॉस्पिटलों में इलाज करा पाएँ? और अगर है भी तो क्या आप इस तरह की ज़िंदगी जीना चाहेंगे वेंटिलेटर पे या डायलिसिस पे? नहीं चाहते हो तो अपनी लाइफ को ठीक कर लो। लेकिन लोग अपनी ज़बान पे कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, खाते पीते रहते हैं, ऐश करते रहते हैं, बाद में रोते हैं। क्या बताऊँ मैं, ज़िंदगी की वैल्यू नहीं है भाई, ज़िंदगी की वैल्यू नहीं है। ज़िंदगी एक ही बार मिलती है लोगों को, और वो सोचते हैं बस यही ज़िंदगी है, ऐश करना ही ज़िंदगी है। ज़रूरत से ज़्यादा पैसा आना भी अपने आप में बहुत बड़ी मुसीबत है, सच बताऊँ दोस्तों। Thank you, bye.